आप सब्सक्राइब नहीं के आप सब्सक्राइब जैसा कि हमने बताया था कल की वीडियो में ही कि आज जो है कबीर दाष्जी के बारे में हम चर्चा करेंगे तो मैं हाजिर हूँ आप लोगों के समक्ष लाइब रात के 8 बच चुके हैं और अभी रात 9 बजे से आपकी पॉलिटिकल साइंस की लगभग एक प्रकार से बहुत ही महात्पूर्ण लगभग 100 से 500 पलस जो है कोईस्टन सेंसर्स में करवाय जाएंगे तो आप लोग उसको जरूर देखें आपजिक्टिव टाइप के जो है मौडल पेपर उसमें हम डिस्कस करेंगे एक बार मैंने लिखे तवाला मौडल पेपर आपके सामें देही दिया है और अब यह जो है आपजिक्टिव आप लोग तैयार कर लो मौलब दोनों वीडियो को लगबख दो तीन बार जरूर देख लेना चुकि उसमें बहुत जादा जानकारी आपको दी जाएगी अभी ठीक तो अभी उसको भी आप लोग देखने का प्रियास करें ठीक आज की वीडियो के अंतरगत हम कबीड़ दाश जी का जो एक परकार से गुर्देव को अंग है मलब की जो पांच दो हैं उनकी ब्याख्या देखने का प्रियास करेंगे उसके बाद जो है अभी आपकी रात 9 बजे से क्लास होनी तो उसको आप जरूर अटेंड करें ठीक और भी क्लास जैसे जो इंगलिस की कह रहे हैं और उनकी करें सभी की अब्जेक्टिब का मॉडल पेपर भी दे दूँगा और लिखित वाला भी दे दूँगा ताकि आपको कुछ चिंता न रहे चाहे आपका अब्जेक्टिब पूछ लिया जा चाहे लिखित पूछ लिया दोनों में आप एक प्रकार से तज्यूर्वेदार रहे हैं सभी में आपको यहाप पता रहे हैं कि हाँ पेपर कैसे आते हैं किस प्रकार से पूछा आता है ठीक सबसे पहले हम यहाँ पर देखने का प्रियास करते हैं कि आखिरकार जो आज का वीडियो हो एक प्रकार से ब्याख्या खंड 15 है इससे पहले अगर हमारे साथ जो नए चाह चातरें जोड़ रहे हैं वो जान ले कि इससे पहले 14 व्याख्या खंड मलब वीडियो अप्लोड हो चुके हैं हिंदी साहित का मॉडल फेपर लेखित वाला अप्लोड हो चुका है सलेबस हमने पूरा डिस्कस कर दिया है सलेबस भी आप देख सकते हैं हिंदी काविका सलेबस पूरा हमने बता दिया है जो कि बीएफ समेश्टर में आने वाला है सभी बिस्विद्ध डैलेओं के लिए है रेक्च्छर जो है प्रकार से बैद है या बाद भी ध्यान रखोंगे नई सिक्छानिती के तहस सारी चीजे हो रही है और आज हम बात करें कवीरदास के गुर्देओं को अंग को लेकर के पांच दोहे हैं जो कि आपके पाठा करम में संकलित हैं उसके बारे में चार्चा करते हैं प्रारम करते हैं आपके सामने यहाँ पर हाजिर है गुर्देओं को अंग ठीक इसका पहला दोहाँ के समक्ष है सबसे पहले बता दू कवीरदास जी से क्या संकलित है आपके पाठा करम में जो है कोने संपादक उसके संपादक हैं स्याम सुंदर दास इन्हों ने जो है उस पुस्तक का परकार से कवीरदास ने जो परकार से जो इनकी साखी सबद रमैनी है इन सभी को एक में लिख करके जो है क्या किया है जो है पुस्तक में चाप करके क्या करा है उसका संपाधन करा है तो जैसे हमने संपादक संपादक देख रहे हैं सभी लोगों का पहले गोरख्ञात की वे एक परकार से जो रचनाया थी उनका संग्यान किया था तो इस हमने विस्तार्स उसके बारे में आपको बठाई द Pengini मलब दीया मुसल्मानों के अनुसार कबीर जो है वो कौन है कबीर के मुसल्मानों के अनुसार कबीर के गुरू कौन थे सूफी फकेर सिक तकी थे और कबीर के बारे में सारी बात ही हमने आपको बता ही दी है कबीर कुबाने का डिक्टेटर आचारहजारी प्रसादर बेदी ने कहा था अंदर लोदी के समकालीन थे कभीर के पिकरार से उनकी रचना जो है मल की जए मल claim आध में संग रही थे बीजक की तीन भाग हाई साक्षी साबद रमैनी साखी मल भोता साथ्ची साध्षी सबद माने होता सबद रमैनी मलभ होता ठीक आप सभी को पता होगा कबीर के माता का नाम था नीमा पिता का नाम था नीरू पत्नी का नाम था लोई और पुत्र का नाम था कमाल और पुत्री का नाम था क्या कमाली सभी को पता होगा इनकी मिर्तु जो 15-18 में हो जाती है सारी बाते आप सभी को पते होगी इनके बारे में तो अब बहुत सारे लोग ये करें कि सर जी इसकी भी अब्जक्टिप करवा दीजेगा बहुत कमेंट्स वगर आएं तो मैं बिल्कुल करवा दूँगा ठीक इससे पहले बता दूँ कबीर की भांसा को सदुकड़ी किसने कहा है तो कबीर की भांसा को रामचन सुकला जी ने कहा है कि इनकी भांसा कैसी है सदुकड़ी है कबीर जो है निर्गुड धारा के प्रवर्टक है निर्गुड धारा के ग्याना सरई के प्रवर्टक माने जाते हैं तो और इनके कसमद में कहा जाता है कि मसी कागद छोयो नहीं कलम गहो नहीं हाथ ये बात कबीर दाश जी के संदर में कही जाती है तो ये बात आप ज्यान लखेंगे तो इतने चीजे किलियर होई आपकी इतने चीजे किलियर हो गई अब हम इनके जो है इनको लेकर के बात करते हैं क्या कैसे अंकलित हैं गुर्दियो का अंग जो है उससे पहला दोहा गुर् आपके पाठे करफ में संकलब है कुल मिलाकर के जो है आपके पाठे करफ में 10 दो है कवीर दाजी के संकलिते हैं बात करते हैं इसकी ब्याक्या गुर्देयों को अंग की एक बार जितने भी लोग मार सा जुड़े हों हैं फटा बट से वीडियो को लाइक कर दीजिए जितने भी लोग देख रहे हों मेरे पैरे दोस्तों सभी लोग वीडियो को लाइक और सियर कर दीजैं इसे आपको दोहा दिया जाएगा तो इसका आपको क्या लिखना पड़ेगा संदर्व लिखना पड़ेगा संदर्व आप कैसे लिखेगा जिसको नहीं पता होगा तो उसकी कोई बात ही नहीं है तो कैसे लिखेगे भाई संदर्व आप लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पंक्तिया संतका बिधारा के कबीर दाहजी द्वारा रचित बीजक के साखी से ली गई है ठीक चाहे आप ऐसे लिख सकते हो इसको कि प्रस्त दोहा स्याम संदर्दास द्वारा संपादित कबीर दास के गुर्देव को अंग से उधरित है जिसके रचैता स्वयम कबीर दास है मतलब कबीर दास है इतना लिख देंगे आप तो कोई दिक्कत की बात नहीं होगी ये इंपोर्टन्ट है ठीक तो इतने चीज़े आप लिख सकते हैं बड़े आसानी से चाहिए लिख दीजी दोनों हमने बता दिये ये संदर्व हो गया प्रसंग क्या लिखेंगे प्रसंग लिखेंगे कि ब्याक्खे दोहे में अतत्त सोधक सद्गुर ईस्वर और भक्त की महिमा को प्रतिपादी बिसे बनाएगा प्रतिपादी मतलब उद्देश के तोर पर लिखा गया मतलब या आप दूसरे तरीके से प्रसंग लिख सकते हैं कि इस दोहे में सत्गुर माने होता है गुरू सत्गुर माने क्या होता है गुरू सामान माने होता है सत्गुर समान को सगा समान माने होता है समान को सगा माने होता है अपना या फिर वो चीज़ सोधी माने होता है तत्त या फिर सोधक तत्त सोधक या फिर सुधी जिसको कहते हूं से मनलब स साही माने होता है समान दाती मलब होता है देने वाला या फिर दाता जो दान वगरा ठीक हितु माने होता हितैसी हितु माने क्या होता हितैसी और हर जन माने क्या होता है इस्वर या फिर इस्वर का भक्त कोई हो तो हरी जन माने होता है इस्वर का भक्त जो कबीर हैं वो कहते हैं कि सत्गुर के समान कोई जो है अन्य निकट संबंधी नहीं है सत्गुर समान को सगा वालब सत्गुर के समान कोई सगा नहीं है सोधी सही नदाती क्यों नहीं है सत्गुर के समान कोई अपना सगा ये कबीरदाजी कहते हैं और साथी साथ कहते हैं कि सोधी सही नदा सोधी माने होता है साधू सोधी माने क्या होता है महलब एक परकार से साधू या फिर एक परकार से जो सोधक होते हैं सुधी करने वाले मलब कहने का मलब साधू तो साधू जैसा कोई सुद्ध करने वाला नहीं होता है या साधू जैसा कोई दान देने वाला नहीं है साधू जैसा कोई दाता आर्था दान देने वाला नहीं है ऐसा कब इरदास कहते हैं कि सत्गुर के समान कोई नहीं है साधु के समान दान देने वाला कोई नहीं है आर्था सद्गुर जो होता है वो अपने अनुकमपा पर्बक्सित्यों की विसेवासनों का सोधन करता है और अंधकार को दूर करके उनके जीवन में क्या करता है जान का प्रकास करता है तो इसलिए कहा गया है ये बात जो है इनके गुरू के लिए ही कही गई है कि जो गुरू होता है वह हिर्दे सच्चा गुरू ही क्या करता है हिर्दे की सुध्धी करता है इसलिए सोधी दैन सईन दाति मलब जो गुरू होता है वो सगा होता है सगा इसलिए होता है चुकिवा क्या करता है सच्चा गुरू ही हिर्दें की क्या करता है सुध्धी करता है और यही बात यहां पर बताई गई है और हिर्दें की सुध्धी अगर हो जाती है गुरू के द्वारा किसी सिस्थी की यही क्या होता सबसे बड़ा दान माना गया है यहाँ पर यह परकार से रहे चुपा था कि गुरू के द्वारा दान मलब जो गुरू होती है अगर वो आपके हिर्दें के सुध्धी करवा दे गुरू अगर आपके हिर्दें के सुध्धी करवा दे तो वही सबसे बड़ा दान होता है इसलिए कहा गया है सोधी सईन अदाती मतलब अगर आपकी सुधी हो जाती तो बहुत बड़ा दान एक परकार से समझो गुरू का हो गया यह बात जो है यहां पर कबीरदार जी समझाते है आगे कहते हैं कि हर जी समान को ही तू हर जी माने होता है हमने क्या बताया था हर जी माने आपका एक परकार से हर जी समान क्या कहा गया कि हर जी समान समान को ही तू और हर जन सईन जाती मतलब इस संसार में ईस्वर आर्थात भारी जी माने होता है भगवान ठीक तो इस संसार में भगवान के समान कोई कौन क्या नहीं है समान को ही तू ही तू माने कोई हितैसी नहीं है इस संसार में भगवान के समान कोई हितैसी नहीं है हर जन सईन जाती हर जन माने क्या होता है जो भगवान का भगता है ईस्वर का जो भगता है काईने का मलब यह है यहाँ पर कि भगवान के समान कोई हित ऐसी नहीं है क्योंकि वह बिना किसी भेदभाव के सर भी हित कारी है हरजन सई नजाती मलब हरजन जो भगवान के एक परकार से जो भक्त है भक्तों में भगवान जो होते हैं सबको समान हिद करने वाले होते हैं समान हिद दोने वाले होते हैं सई न दाती मलब सभी सई न जाती मलब जो है कोई जाती नहीं होती है मलब ईस्वर की सेवा करने से बढ़कर कोई जाती नहीं है यहां पर यह बताने का प्रियास किया गया है और कभी जो है जन्म से जो है जन्मना जो उच्चता है ब्रामणों की सर्वसरिष्टा है उसको यहां पर नकारने का प्रियास करता है कि यहां ब्रामण जो चहें उसको यहां पर जो है कबीर दास नकारते हुए कहते हैं कि इसमें कोई जाती पाती का एक परकार से वो नहीं है हरी जन मलब भगवान के जो है लिए सभी समान है भगवान के जो है दरबार में हरी जन सही न जाती भगवान जाती पाते नहीं देखते भगवान के लिए सभी समान है भगवान के भगवान सभी काहित करने वाले हैं कहने का मलब यहां पर यह है तो इस जो दोहे की ब्याख्या आपके समझ में आ गई होगी कि सत्गुर के समान कोई सगा नहीं सत्गुर समान को सगा मलब गुरु के समान कोई सगा नहीं है सोधी सही नजजाती साधु के समान कोई दान देने वाला नहीं है साधू का दात पर यहां पर गुरू से लियाता है कि गुरू अगर आत्म सुद्ध करवा दे तो यही सबसे बड़ा दान होता है हर जी समान को ही तू भगवान के जैसा कोई हीता है इसी नहीं होता है हर जन सही नजाती मलब भगवान जो होते हैं कहने का मलब यह है कि सभी में हितकारी हैं क्योंकि वह बिना भेद भाव के क्या करते हैं सब का हित करते हैं तो हरिजन के समान मलब भगवान के समान कोई जो है कहने का मलब यह है कि प्रभू जो है भक्त सभी जातियों में सर्बसेष्ट होता है चाहे वो कोई भी जाती हो जो हरिजन सही नजाति मलब भगवान का जो भक्त होता है वो हर कारण में क्या होता है सबसे बड़ा होता है कहने का मलब यहाँ पर यह हो गया ठीक तो इतनी चीजी ब्याख्याप के समझ में आ गई अब इस दोहे की अगर बिसेस में आप लिखना हो सबसे पहले क्या लिखेंगे कि इस दोहे में किस अलंकार का प्रियोग है सतगुर्ष, सामन, समान, कोसगा, सोधी, सई, नदात, सासा, साव, अलोग की आबिरती मलब यहाँ पर कौन सा लंकार? अनुपरास लंकार अनुपरास के सासात यहाँ पर वो क्रोकती अलंकार की भीजलग दिखाई पड़ती है इसके साथी साध यह लोकात्मग भासा का प्रियोग किया गया है ठेट कबीर सैली में ब्रामध की उच्चता को नकारा गया है यह बात यहाँ पर भी आप लिख सकते हैं ठीक और इनकी पंक्तियों में देखेंगे तो कौन सा गुण है यहाँ पर इस दोहे में सच्चे गुरू, साधू, ईस्वर और भक्त को विसेस महतु दिया गया है ठीक, मतलब की सत्गुर समान को सगा मलब सत्गुरू के समान कोई सगा नहीं, साधु की जैसा कोई दानी नहीं है, मलब देने वाला नहीं है भगवान के समान कोई हितेसी नहीं है और जो भगवान का भक्त होता है वो जो होता सभी जातों में क्या होता उच्छ होता है बस यतनी सी बैक्ख्या थी यतनी चाहिए हमने बताई बहुत ज़दा अगर डीब में जाओंगे इनके तो बहुत ज़दा रहस सिवादी हैं यह ना कबीर तो इसलिए ज़दा दिक्कत ह आपके समझ में आगया होगा आगे गा लिखने की लिए तो इतना लिख देंगे आपको नंबर मिल जाएगा आगे देखते हैं दूसरा दूहा है कि सत्वरलई कमान करी और वाहण लागा तीर एक जू वाही प्रीत सु भीतर रहा सरीर अब इस दोहे की ब्याक्ख्या है दे उद्रित है जिसके रचैता कबीरदास है इतना लिख देंगे उसके आदमें प्रसंग में लिखेंगे कि गुरु द्वारा दिये गए ग्यान की जो है बांड से देते हुए कबीरदास जी कहते हैं गुरु द्वारा दिये गए जो ग्यान है ग्यान की बांड से देते हुए सतगुर लई कमाड करी सतगुर कमाड माने होता है धनुस बाहर माने होता है बाहर माने होता है बाहर माने होता है धनुस सतगुर लई कमाड कर बाहर लागा तीर कहने का मलब यह है कि सतगुर ने धनुस हाथ में ले करके सतगुर लई कमाड करी माने होता है हाथ में ठीक है बाहर लागा तीर बाहर माने होता है बाण और जो है एक परकार से ग्यान रूपी बाण यहां परतात पर है बाहर लागा तीर मलब ग्यान रूपी बाण जो है चलाने का प्रारम कर दिया है कहने का मलब कि सतगुर जो ने जो है धनुस ले लिया है अपने हाथों में और ग्या रुपी बान्य चलाना शुरू कर दिया है बाहठ लागा तीर एक जुवाही प्रेठिसू भीतर रहा शरीर क्या एक जुवाही प्रीत सूँ भीतर रहा सरीर कहने का जीवातमा कहती है कि उन्होंने एक प्रेम रुपी बाण चलाया किसने भगवान ने एक बाण चला एक जू बाहि प्रीत सू मलब एक उन्होंने जो है इसमें जीवात्मा की बात भीतर रहा सरी मलब जो भीतर के अंदर जो सरीर बस रहा है मलब उसके अंदर की जो प्रकार से जो आत्मा हेवा कहती है कि उन्होंने एक प्रेम जो मेरे भीतर शरीर में जाकर के अवरुद हो गया उस सरीर में जाकर के गुस गया थी कितनी बात के लिए रहो गई तो ये थी से लाइन की बैच्फ़ा जो कि हमने आपके सामने परसुद करी यहाँ पर कहने का मलब यह कि सत्कुर्य जो होता है वहाँ एक परकार से ऐसा जो है धनुस रूपी उसके धनुस हाथ में ले करके उसने ग्यान रूपी बाण चलाया और ग्यान रूपी जब बाण चलाया तो जो है एक प्रेम रूपी बाण हमारे कहां पर गया हमारे भीतर आत्मा में मेरे जीवा आत्मा में जा करके बस गया ठ जो ग्यान रूपी बाण है ठीक इतनी चीच किलर होई यहाँ पर बिसेज बात यह है कि इस जो है इसमें जो साकी है यह साकी से लिया गाए तो इस पदमे यह इस दोहे में सत्गुर को प्रेम रूपी बाण चलाते हुए दिखाएगा पहली बात दूसरी बात यहाँ पर यह ह जो बाहि परी तो सुभीतर रहा सरीर ठीक तो यह चीचे हो गई अब आगे बढ़ते हैं अगले दोहे की बाक्या हम समझ लेते हैं तीसरा दोहा प्रें बाक्या समझते हैं कि पीछे लागा जाई था लोक बेद के साथ ही आगे था सत्गुर मिला दीपक दिया हा थी कहने का मालब यहां पर यह हैं सबसे पहले समझो कि इन पंक्तियों की ब्याख्या हम कैसे कर सकते हैं सबसे पहले इसकी संदर्म लिखेंगे कि परसुत दोहा स्वाम सुन्दा दाह द्वारा संपादित कबीरदास के गुर्द्यों को अंगसिया उध्रित है जिसके रचेता कबीरदास जीहन परसंग में आप लिखेंगे क्या परसंग में सीधे लिखेंगे गुरू के ग्यान को सांसारिक्ता यो मग्यान के अंधकार को मिटाने वाला बताया गया है इतना आप लिखेंगे ठीक है इस पंक्तियों की किसमे जो है परसंग में कि गुरू के ग्यान को सांसारिक्ता यो मग क्यान के अंधकार को मिटाने वाला बताया गया है यहां पर कि पीछे लागा जाई था लोक बेद के साथ ही आगे था सत्गुर मिला दीपक दिया हा थी मतलब कहने का यह है यह कबीरदास कहते हैं क्या कहते हैं कबीरदास कि बिना सोच विचार के पीछे लागा जाई था लोक बेद के साथ मनलब बिना विचार करके मैं जो है कहां पर चला गया था सांसारिक्ता एवं धर्म गरंथो को जो है पीछे चला गया था उसके पीछे चला गया था लोक बेद के साथ मनलब जो होता है जो सांसारिक्ता मनलब जो चली आ रही परम पर आए हैं धर्म गरंथो को हम धरम गरंथ था हैं उनको मैंने अपना लिया था और उन्हीं पर चल ला था फिर अचानक क्या हुआ कि पीछे लागा जाए था किसके लोग बेद के साथ मलब लोग बेद के पीछे पीछे मैं जा रहा था मलब उसको अपना रहा था कि आगे था सत्गुर मिला तब तक क्या ग्यान रूपी दीपक मेरे हाथों में दे दिया जिससे क्या हो गई जो मेरी अंधान की परवर्टी थी वह समाप्त हो गई मलब जो मैं लोक बेद के साथ जो है उसके पीछे पीछे लगा हुआ था उसको समझने में पड़ा था जो जो है लोक मलब धर्म गरंत वगरा हैं उन निकल गया जिसमें मैं जाना फस फस रहा था एक परकार से यह कबीर चेज़े नहें थे हैं तो यहां पर इचिजजी उन्होंने कहा इसके धर्म गरंतों में ढूंडते जो ग्यान उनको प्राप्त होता वो जो है गुरू के द्वारा प्राप्त हो गया उनको डारेक्ट मलब कहने का यह है कि आप जो मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ आपको अभी यही चीज आपको किताब से पढ़ने पढ़ती या आपको अलग से कहीं पढ़नी पढ़ती गाइड बगरा से आप पढ़ते तो साइद उतने अच्छे तरीके से आपके ना समझ में आती और मलब जो सारी चीज आपको पढ़नी पढ़ती बहुत सारी चीज पढ़नी पढ़ती तब आपको एक ही जगा पर तमाम सारी बातों का पता चलता और उपनिस्साद इस्मristi बहुत सारी चीज़े हैं हिंदु द्हरम में मुस्लिम धरम में कई चीज़े हैं अवह रहे हैं दमाम सारी पुस्तके हैं कि भगवान कैसे प्राप्त हो मोक्ष को प्रापती कैसी हो तो सारी शीजे हमको गुरू से प्राप्त हो गई यह कब यहां पर कहते हैं तो इतनी शीजे के दियर हो गई आगे बढ़ते हैं अगले दो है कि 64 दीवा जारी कर 14 चंदा माही और तीही घर की इसको चाणिनो और जीही घर गोबिन ना ही कहने का मलब यहाँ पर सबसे पहले आप जो है क्या लिखेंगे यहाँ पर संदरब कैसे लिखना आएगा आएगा आपको क्या लिखेंगे कि परसदोहा स्यामसंदरदास द्वारा संपादित कभीरदास के गुर्देओं को अंग से उधर थे जिसके रचेता कभीरदास जी हैं मलब आप लिखेंगे सिधे कि निरगुर्ब्रहम की महिणा बताई गई है यहाँ पर क्या निरगुडब्रहम की महिणा बताई गई है सीधे लिखेंगे चौसट दीवा जाएकर चौसट माने होता है कहने का मलब यह है कि यदि आप अपने घर में चौसट दीवकों को एक साथ जला दिया जाए किसी घर में या आपके घर में चौसट दीवा को एक साथ जला दिया जाए चौसट दीवा जारी कर चवदा चंदा माही मलब आप अपने घर में 64 दीपकों को एक साथ जला दें और साथी साथ उसमें भी 14 जो चंद्रमा होती है 14 कला ही होती है 14 कला पोड़ी माह के पहले परिवाद, दुतिया, तितिया, चतुर्थी प्लब ये जो तितियां है जिनमें चंद्रमा की कलाएं बदलती रहती हैं सारे चंद्रमा जो है 14 कला जो होती चंद्रमा की हो 14 कलाओं की जो चांदनी है मलब जो रोसनी है वो सब 81 हो जाए 14 चंदा माही मलब जो 14 हाँ चंद्रमा हैं वो एक साथ आ जाएं और 64 दीपक जला दिये जाएं आपके घर में सभी एकठा हो जाएं सभी समाहित हो जाएं फिर भी तीहीं घर किसको चान निडो चान निडो और आगे क्या है कि जीहीं घर गोबिन ना ही यदि वह निर्गुण ब्रहम का प्रकास नहीं है मलब वहाँ पर तो वहाँ अंधेरा ही रहेगा सदा कहने का मलब यह चाहे जितना 64 दीपक आपके घर में जला लें आप और चंद्रमा के जो है 14 कला से आपके घर में वाजन चंद्रमा उनकी रोसनी को सभी को मिला लिया जाए तो तीहीं घर किसको चान निडो मलब उसके घर में दीपक नहीं हो सकता जिहीं घर गोबिंद ना है मलब जिसके घर में गोबिंद आर्था जो है गुरू नहीं होते हैं निर्गुन ब्रह्म नहीं होते हैं मलब बिना निर्गुन ब्रह्म के उस घर में अधेरा नहीं होगा मलब उजाला नहीं होगा करने का मलब यह है कि 64 दीपक आपके उना जला उचानलो मलब अंजोरा यह वहाँ पर नहीं रहेगा वहाँ पर हमेशा क्या रहेगा अंधकार रहेगा कहने का मलब यह कि बिना भगवान के बिना निर्गुन के मलब जो है वो जो है क्या नहीं होगा उजाला नहीं होगा उस घर में चाहे जितना 14 कला से चंद्रमा दिखाई पड़े और चाहे आप 64 दीपक क्यों न जला ले ये कबीर दास यहां पर बताने का प्रियास करते हैं इस साकी में बात की जाए तो यहां पर घर का आसे सरीर से है यहां पर घर मतलब जो एक परकार से 14 दीवा जारी कर 14 चंदा माही और तिहीं घर माने यहां पर जो है किस सरीर सतात पड़ लिया गया है कि उस सरीर में ग्यान कभी संचरित नहीं होगा जिसमें एक प्रकार से निर्गुण ब्रह्म का प्रकास नहीं है उसमें ग्यान का एक प्रकार से प्रकास नहीं जलेगा ठीक, यहाँ दूसरी बात क्या है कि किसी ब्यक्ति को 64 कलाओ और 14 बिधाओं का ग्यान हो अगर किसी ब्यक्ति को यहाँ पर जो 54 यहाँ पर लिया गया है 14 चंदा माही, 14 बिधाओं का किसी ब्यक्ति को ग्यान हो innovate और 14 बिधाओं से वो ग्यान हो विक्ति लेकिन जब तक उसको ईसोरी ब्रकास नहीं मिलता तब तक गहाँ परकासी निर्मोलिवान होता है मुल्लिवान नहीं होता है कहने का मल्लब यह है आप कितने ज्ञानी हो जाएं लेकिन ज्ञान आपका प्रकार से तब जो जागर होगा तब सभी के सामने आएगा जब आपके पास भगवान का इसाथ होगा कहने का मल्लब यह है कि आप अपने 40 कलाओं और 14 विधाओं का घ्यान कीो ना रखता हो लेकिए इसमें इसुरिये प्रقास के भाव है तो वह प्रकास और अब तो यह बात यहां पर है कवीर दाह जी ने इन पंक्तियों में ज्ञान और भक्ति के अभिनत तो जो है अभिनत तो को दर्थाने का प्रियास किया है तो यह तमाम सरी चीज़ आप भी सेस में डाल सकते हैं आगे देखते हैं और आज जो है पांचवादोहा देखिए आप सभी पांचवादोहा आपका क्या है कि माया दीपक नर्पतंग भ्रम भरम इवय पंडत और कभीर गुर्ज्ञान थै एक आध्य करने का मतलब यहां पर यह इसका यहां पर जो है संदर्व तो ही रहेगा आपका जो हमने पहले बता दिया कि हाँ कि Yeоеeeeeeeee होते हैं जो है आसपास एरिया में उड़ा करते हैं जब दीपक जलता है तो उसी को पतिंगा कहा जाता है ठीक एक बार जितने भी लोग मारे साथ नए जुड़ रहें फटाबर से वीडियो को लाइक और सेर कर दीजेगा समझो यहाँ पर मेरे भाई समझो यहाँ पर कि माया दीपक नर पतंग कबीर दाजी कहते हैं कि माया दीपक की तरह है क्या माया दीपक की तरह है और नर किसके समान है पतंगे के समान मलब पतंगे के समान है कभीरदाजी क्या कहते है कि माया दीपक की तरह है और मनुस्य किसकी भाती है पतंगे की भाती है भ्रहमी भ्रहमी इवय पंड़त है भ्रहमी इवय पंड़त का मलब यहाँ पर यह है कि वह माया रूपी जो दीपक है माया रूपी जो दीपक है वह जो नर रूपी जो पतिंगा है उसको अपने आस पास हमेशा क्या करने लगता है आकरसित होने मलब आकरसित करने लगता है दीपक जैसे खीचता है एक भामरे को मलब जैसे कीडे को अपने पास मलब अपने जो है भरम करके बसी भोत कर लेता ठी जो है नर रूपी जो एक परकार से जो जिस परकार से दीपक पतिंगों को खीचता है उसी परकार से माया जो है नर को क्या करती है अपने जो है अपने में बसी भूत कर लेती है और हमेशा अपने में गिराती रहती है हमेशा कबीरदाजी कहते हैं कहा है कबीर गुर ग्यान थ हो जाते हैं माय रूपी जो दीपक है उसकी वो राकरसित हो करके भ्रम के बसी भूत हो करके और उसी में गिरते रहते हैं हमेशा भरम भरम इवय पंड़त मलब उसी में हमेशा घूम घूम कर गिरते रहते हैं और उसी में रहते हैं कबीर दास कहते हैं कि गुरू के ज्यान से क्या होता है गुरू के ज्यान जब जिसको गुरू का ज्यान प्राप्त हो जाता है वही विक्ति जो बहुत सारे एक आधे में एक आधे मलब की परकार से बहुत रियर से रियर केसों में कोई विक्ति इस माया से उबर पाता है सभी लोग मोह माया के चक्कर में पड़े रहते हैं कबीर दास यहां पर इन बातों को कहने का प्रियास करते हैं तो इतनी बाते आपके किलियर हो गई इतनी बाते किलियर हो गई मेरे पैर दोस्तों तो चलिए फिर हम नेक्स्ट वीडियो के अंतरगत समझेंगे किसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे जो परकार से अगला है बीरहुको अंग और बीरहुको अंग की ब्याक्या हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे उससे पहले इस पन्क्तियों की जो है कि परकार से कुछ बिसेज बातेया हम जान लीजिए कि इस साखी में जो है इस दोहिए में बात की जाए तो माया के आकरशन और उससे मुक्ती को दर्सायागाया है मनलब की सबसे पहले तो ये जाने की माया जो हOTी है वो दीपक की भाती है वो नर को किस परकार से पतिंगे की भाती अपने की और आकरसित करती जिस परकार से एक दिया जलता है तो उसके किनारे किनारे जो होते हैं आप देखेंगे जब बारिस का महीना होता है तब लाइट जो जलती है उसके किनारे किनारे भी पतिंगे जो है पर अब एक प्रसन उड़ता है कि पहले दीपक था तो दीपक में जो है पतिंगे चले आते थे मर जाते थे उसमें गिर करके जल जाते थे लेकिन अब तो बल्ब चल गया उसमें पतिंगे नहीं मरते हैं तो अब जो है यहां पर दीपक से तुलना की गई है ना कि वलब से तो गुरू के ग्यान से उबरने का तरीका यहां पर क़वीर दास ने बताने का प्र potrze किया कहां कभीर गुरु ग्यान होते है जो बहुत ज़्यादा धैर धैरसाली होते हैं ठीक तो यह बात यहां पर उन्होंने बताई तो इतनी चीछे किलियर हो गई तो अब डाउट कोई बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तो आज की वीडियो के अंतरकत हमने पांच दोहा देखा एक बार सबी लोग वीडियो को लाइक करें जतने भी लोग मारे साथ नए जुड़े होई हैं फटा पड़ते हमने ये दोहा देखा हमने ये दोहा चौशड़ दीवा जारीकर चौदा चंदा माही और तेहीं घर की किसको चानिडो जिहीं घर गोविन्दा इसको भी देखा पीछे लागा जाए था लोग बेदी के साथ आगे था सत्गुर मिला दीपक दिया हाथ ये भी देख लिया सत्गुर लाई कमाड करी और बाहर लागा तीर एक जुबाह फृट शुबह तरहर रहा सरी इसको भी हमने देख लिया और ये हमने देखा पहला दोहा सत्गुर समान को सगा सोधी सईन दाती हरजी सामन को ही तु हरजी हरजन सई न जाती यह पांच दोहा आमने देख लिया तो यह अब कल की वीडियो जो होगी आपकी यहाँ को अंग कोले करके 14 दोहा है उसका दसवा दोहा 12 दोहा बीसवा और 33 देखींगे ठीक अब आज अभी आप सभी लोग रात 9 बजे से अभी आपकी क्लास कौन से लगने वाली है political science की आप जटीव टैप की जो क्लास होगी वो लगने वाली है तो आप सभी लोगों के लिए most important है चुकि चाहे आपकी परिक्षा लिखे तो चाहे आपकी परिक्षा objective हो तो उस वो जो आप देख लेंगे जो आज की वीडियो है उसमें बहुत ज़्यादा आपका वीडियो जो इक पर कार्षर चलने का प्रियास रहेगा तो आप सभी लोग फटापट से वीडियो को लाइक और पिर ये गिदे आर वीडियो में पहले से उस पर लईखा होगा तो उस पहले से वीडियो को लाइक कर दींजिए क्म Expandम और प्रक्तार कर Set 3 конт English की तयारी कर रहा हो अदेद चुका हूं तो उसको आप लोग देख लीजेगा ऐसे जो है अब्जेक्टिव का पर एक परकार से लाने का प्रियास रहेगा मोस्ट इंपोर्टन चीजे इसमें रखी गई है तो आप सभी लोग परिशान मत हुएगा अभी रात नौ बजे से पॉलिटिकल साइंस की क्लास होने वाली जिसमें बहुत ही महात्पूर महात्पूर पर चर्चा की जाएगी ओके तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं जय भारत धानी बाद आप सभी का